नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका मेरे YouTube channel और नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में इस हेयर पैक को बालों में लगाओ, फिर लंबे होते बालों को रोक कर दिखाओ। दोस्तों अक्सर हम बालों के रूखे बेजान होने पर उनकी हेयर ग्रोथ रुक जाती है और हम परेशान हो जाते हैं, लेकिन अब चिंता की कोई बात नहीं। आज का यह हेयर पैक पहले बालों की रूखे होने, बेजान होने की समस्या को ठीक करेगा, उसके बाद बालों में जान डालने का काम करेगा ताकि उनको इतने लंबे किया जा सके और वो इतने लंबे हों कि उनकी बढ़ती लंबाई को आप रोक ना पाएं। लेकिन विंटर में हेयर का खास ख्याल रखना ज़रूरी है ताकि उनको नुकसान से बचाया जा सके और यह हेयर पैक आप किसी भी सीज़न में लगा सकते हैं और आपके बालों को सिल्की शाइनी बनाने के साथ साथ लंबे भी बनाकर रखेगा। अगर आप भी ऐसा चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो के अंत तक और देखते रहिए वीडियो को। लेकिन दोस्तों इससे पहले वीडियो अगर आपको यूजफुल लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बनता ही है ताकि मैं और भी यूजफुल वीडियो आपके लिए ला सकूं। और अगर आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर, ब्लैक कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दें और बेल के निशान को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी नई वीडियो सबसे पहले मिल सके और आप वीडियो को देख पाएं। दोस्तों इस हेयर पैक के रिजल्ट अमेजिंग है। इस नुस्खे के लिए पहला इंग्रेडिएंट आपको एग लेना है। अब आप कहेंगे कि यह चीज तो हम किसी भी कीमत पर नहीं लगाएंगे, लेकिन दोस्तों सच मानो यह बालों के लिए एक अमृत के समान है। अब आप कहेंगे कि इसमें से गंदी स्मेल आती है, लेकिन इसकी गंदी स्मेल की समस्या को भी मैं खत्म करने का हल आपको बताऊंगा। लेकिन अगर आप एग का यूज करेंगे तो 100% आपके बाल सिल्की शाइनी लंबे बने रहेंगे, यह मेरा वादा है आपसे। दोस्तों अगला इंग्रेडिएंट जो आपने लेना है वो है एलोवेरा जेल। दोस्तों एलोवेरा जेल में प्रोटीन के साथ साथ सेलेनियम भी पाया जाता है जो बालों की हर कमी को पूरा करके हेयर ग्रोथ को फास्ट करने में आपकी हेल्प करता है। और आप एलोवेरा के जूस को भी पिएं क्योंकि एलोवेरा आपके बालों को इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों तरफ से स्ट्रांग बनाता है ताकि बाल हर प्रकार से मजबूत बने और लगातार बाल आपके लंबे होते रहें, उनको किसी भी नुकसान को ना झेलना पड़े और बाल हमेशा के लिए आपके लंबे रहें।
और दोस्तों इस नुस्खे के लिए लास्ट में जो आपने इंग्रेडिएंट लेना है वो है कैस्टर ऑयल। दोस्तों कैस्टर ऑयल आपके बालों को भरपूर मात्रा में मॉइस्चराइजर करता है, जिससे आपके बाल ड्राइनेस की समस्या से बचे रहते हैं और उनको नुकसान नहीं होता, जिससे उनके कमज़ोर होने का सिलसिला भी रुक जाता है और बाल आपके हेल्दी और स्ट्रांग बनते हैं, जिससे बालों की लंबाई बढ़ने में कोई समस्या नहीं आती और बाल आपके लगातार लंबे ही लंबे होते चले जाते हैं। दोस्तों अब इस नुस्खे को बनाने के लिए आप एक बाउल में एक एग को लेकर इसे अच्छी प्रकार से चम्मच के साथ मिक्स कर लें। अब इस पेस्ट में आप 2 चम्मच फ्रेश एलोवेरा जेल वो भी डालकर इसे अच्छी प्रकार से मिक्स कर लें। और दोस्तों एलोवेरा जेल आपके बालों को इंस्टेंट रिजल्ट देता है, 100% फायदा देता है। और लास्ट में इस बाउल में आप 2 चम्मच कैस्टर ऑयल भी डालकर इसे अच्छी प्रकार से मिक्स कर लें। जब यह अच्छी प्रकार से मिक्स हो जाए तो इसे अपने बालों में लगाकर रूट से लेकर टिप तक इसकी मसाज करें और 30 मिनट तक अपने बालों में लगे रहने के बाद रीठा वाटर से अपने बालों को वॉश कर लें। इस प्रकार वीक में 2 बार का यह नुस्खा आपके बालों को लगातार लंबे बनाएगा और बालों को लंबे होने से रोक पाना मुश्किल होगा। मैं दावा से कहता हूं कि आपके बाल लगातार बढ़ते जाएंगे, लंबे होते चले जाएंगे। इसके साथ ही बालों को एक सिल्की शाइनी टच मिलेगा, जिसको देखकर आप हैरान हो जाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। कल फिर मैं कुछ नए नुस्खे, कुछ नए उपाय लेकर आऊंगा। तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.